नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने New Education Policy को जाना था कि उसमें क्या-क्या नए प्रावधान आए हैं और हमारी जो शिक्षा प्रणाली है उसमें क्या बदलाव हुआ है। तो कल के वीडियो में हमने ये सब जाना था। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम उन चैलेंजेस के, मेजर चैलेंजेस के बारे में जानने, जानेंगे जो कि इस नए education policy को इम्प्लीमेंट करते वक्त गवर्नमेंट के सामने आ खड़ी होगी, यानी कि उनके सामने क्या-क्या कठिनाइयाँ होंगी इस New Education Policy को इम्प्लीमेंट करने में। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल को subscribe अब तक नहीं किए हैं तो subscribe कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो मैं हर दिन लेकर आता रहता हूं आप लोगों के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों, गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है, प्लान किया है कि वो अब सिक्स परसेंट ऑफ जीडीपी खर्च करेंगे एजुकेशन पे। बट दोस्तों, जो हमारा कंट्री है वो पिछले कुछ सालों से थ्री परसेंट के आसपास ही जीडीपी पे, अ, जीडीपी का खर्च कर पाया है एजुकेशन पे, या रफली कहें फाइव पॉइंट सिक्स लाख करोड़। एंड दोस्तों, अ, इंडिया जो है वो सिक्सटी, अ, सेकेंड रैंक पे था जब हम देखा गया कि इंडिया कितना खर्च करता है एजुकेशन पे और यहाँ पर टीचर टू, अ, स्टूडेंट रेशियो क्या है। तो इसमें इंडिया का जो रैंक है वो काफ़ी ख़राब और काफ़ी नीचे, अ, रैंक आया, यानी कि sixty second rank. So friends, how the government planning to implement it in the future, यानी गवर्नमेंट किस, क्या प्लानिंग कर रही है, इसको किस तरीके से वो इम्प्लीमेंट करेंगे। क्योंकि दोस्तों उन्होंने सिक्स परसेंट वाली बात की तो उन्होंने चर्चा की है कि हम सिक्स परसेंट, अ, जी डी पी का खर्च करेंगे एजुकेशन पे, बट दोस्तों यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क है कि वो किस तरीके से इसको करेंगे, how will it reach six percent, यानी कि वो सिक्स परसेंट तक कैसे पहुँचेंगे। और ये क्वेश्चन इसलिए भी है क्योंकि जो पिछली जो सरकारें रही हैं उन्होंने भी ये गोल सेट किया था कि हम जीडीपी का छः परसेंट हम एजुकेशन पे खर्च करेंगे। इवन जो कोठारी कमीशन नाइनटीन सिक्सटी फोर में बना था उसने भी रिकमेंड किया था कि सिक्स परसेंट जी डी पी का हमको खर्च करना चाहिए अगर हम बेटर एजुकेशन सिस्टम चाहते हैं इंडिया में, लेकिन आज तक कोई ये गवर्नमेंट नहीं कर पाई है। और दोस्तों दूसरा कारण ये है कि ऑल्दो पिछले कुछ टाइम में आपको ये डेटा देखने से पता चल रहा होगा कि हमने एजुकेशन पे जो है खर्चा बढ़ाया है, लेकिन वो रियल, रियलिटी में वो नहीं बढ़ा है। अब इसको आप समझिए, मान लीजिए कि आज से दस साल पहले हमारा जीडीपी का जो टोटल वैल्यू था वो हंड्रेड लाख करोड़ था, और उस वक्त अगर हम थ्री परसेंट जी डी पी का एजुकेशन पे खर्च कर रहे थे तो यानी कि हमने आउट ऑफ, अ, हंड्रेड लाख करोड़ हमने थ्री लाख करोड़ जो है वो एजुकेशन पे खर्च किया है। लेकिन दोस्तों मान लीजिए कि आज के टाइम में हमारा जो जीडीपी है वो हंड्रेड लाख करोड़ से अगर 200 लाख करोड़ हो चुका है तो उस हिसाब से अगर 3% का ही देखें हम तो हमको एटलीस्ट 6 लाख करोड़ हमको खर्च करना चाहिए था। लेकिन दोस्तों आप यहाँ पे देखिए कि 18-19 में हमने सिर्फ 5.6 लाख करोड़ खर्च किया है, ये इकोनॉमिक सर्वे के द्वारा बताया गया है। सो अभी भी हम 3% तो कर रहे हैं, बट जितना बढ़ना चाहिए था या 6% के आसपास हमको होना चाहिए था उस हिसाब से अभी तक हम खर्चा नहीं कर पाए हैं एजुकेशन पे। इसीलिए ये क्वेश्चन है कि how will it reach six percent, six percent तक हम कैसे पहुंचेंगे। अब दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पे कि जो एक प्रोविज़न है नए education policy में कि छोटे क्लासेस एटलीस्ट क्लास फिफ्थ तक हम जो बच्चों को पढ़ाएंगे वो मदर लैंग्वेज में पढ़ाएंगे, उनकी मातृभाषा में पढ़ाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन है कि क्या हम जो इंग्लिश है वो क्लास सिक्स से शुरू करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे एक ऑब्स्टिकल कह सकते हैं आप, चैलेंज कह सकते हैं सरकार के लिए, वो ये है कि अगर हम स्टार्टिंग से उनको उनके मातृभाषा में पढ़ाएंगे और उनको इंग्लिश नहीं पढ़ाएंगे, सो फ्रेंड्स जब वो हम क्लास सिक्स या क्लास एट्थ से स्टार्ट करेंगे इंग्लिश पढ़ाना तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा टफ हो जाएगा, क्योंकि अर्ली एज में हम कोई सा भी लैंग्वेज, मतलब हमें कोई सा भी लैंग्वेज सिखाया जाए तो उसको हम जल्दी ग्रेस्प कर लेते हैं, सीख लेते हैं। और दोस्तों दूसरा कारण ये है कि गवर्नमेंट ने ये ऑप्शनल रखा है, इसको नेसेसरी नहीं किया है कि आपको ये इम्प्लीमेंट करना है। तो इस जो भी स्कूल है उनके सामने ये ऑप्शन है कि वो या तो क्लास मतलब क्लास फिफ्थ तक मातृभाषा में जो वहाँ का लोकल लैंग्वेज है उसमें पढ़ाए, या फिर उनको इंग्लिश में अगर पढ़ाना है, कंटिन्यू करना है तो वो कंटिन्यू करे। तो दोस्तों यहाँ पर जो प्रॉब्लम क्रिएट ये हो जाएगा कि जो एमिनेंट स्कूल है, यानी कि जो नामी स्कूल हैं, जिनका नाम है, जो शहरों में है, जो बड़े स्कूल्स हैं, वो तो इस बात को नहीं मानेंगे और वो जैसे इस वक्त इंग्लिश में पढ़ा रहे हैं वो आगे भी अपने इस ट्रेंड को कंटिन्यू रखेंगे, यानी कि वो तो इंग्लिश में ही पढ़ाते रहेंगे, वो लोकल लैंग्वेज के चक्कर में नहीं पढ़ेंगे। लेकिन दोस्तों वही जो गांव में जो दूर दराज के स्कूल्स हैं, वो जहाँ पे टीचर्स को इंग्लिश पढ़ाने में भी प्रॉब्लम होता है। दोस्तों आप लोग गाँव का भी जो गवर्नमेंट स्कूल है उसके क्या हाल है आप टीवी पे देखते होंगे। तो वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे फिर जो एजुकेशन है वो पूरा टोटली जो है वो वहाँ की जो मातृभाषा है, जो मदर टंग है, उसमें वो पढ़ाने लगेंगे। और इससे क्या होगा कि इस वक्त भी अगर हम आज प्रेजेंट डे की बात करें तो इस वक्त भी एक गैप बना हुआ है, जो शहर में स्कूल है, जो इंग्लिश स्पीकिंग स्कूल्स हैं और जो गांव के स्कूल है। और अगर हम ये चीज़ को इम्प्लीमेंट कर देंगे कि अगर हम ऑप्शन दे देंगे कि आपको अगर मदर टंग में पढ़ाना है तो आप उसमें पढ़ाइए और इनको अगर इंग्लिश में पढ़ाना है तो ये इंग्लिश में पढ़ाएंगे, तो ये जो गैप है गांव के स्कूल में, गवर्नमेंट स्कूल में और जो शहरों के स्कूल है प्राइवेट स्कूल, ये गैप और ज़्यादा बढ़ जाएगा और इससे हमें कहीं से कोई प्रॉफिट नहीं होगा या हमारे education system को कहीं से कोई प्रॉफिट नहीं होगा। तो ये काफ़ी बड़ा एक चैलेंज है जो गवर्नमेंट को यहाँ पे देखना पड़ेगा।
अब दोस्तों नए पॉलिसी में ये भी कहा गया है कि एफर्ट्स जो है ना, हम कोशिश करेंगे कि जो S C, S T, O B C या जो सोशली इकोनॉमिकल जो वीक, वीक, वीकर सेक्शंस के जो स्टूडेंट है उसको हेल्प किया जाएगा और उनको आगे बढ़ने के लिए, मतलब वो पढ़ाई कर सके, हर कोई उस सेक्शन का पढ़ाई कर सके, उसके लिए एफर्ट्स किए जाएंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि what about the students from low income general category, यानी कि S C, S T, O B C ठीक है हमने मान लिया, बट जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं जिनके फादर या मदर हैं वो लो इनकम है, यानी कि उनका इनकम लो है, तो उन बच्चों का क्या होगा, उन स्टूडेंट्स के साथ क्या होगा, इस पर भी गवर्नमेंट ने कुछ साफ नहीं किया है। अब दोस्तों जो हमारा नया Education Policy है उसने ठीक है पिछले जो हमारा शिक्षा प्रणाली है उसमें बदलाव किया है और उन सभी अननेसेसरी चीज़ों को जिसको हमको ज़रूरत नहीं है उसको रिमूव किया है, और इससे क्या है कि हमको बेटर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी मिलेगा future में, और जो स्टूडेंट है उसका एक होलसम आप कह सकते हैं कि उसका ग्रोथ होगा। बट दोस्तों ये जितने भी प्रोपोजल है सुनने में इनोवेटिव लग रहा है, कंडक्टिव लग रहा है कि इससे चाइल्ड का ग्रोथ होगा, इससे जो स्टूडेंट है उसका ग्रोथ होगा, बट दोस्तों इसको इम्प्लीमेंट कौन करेगा, क्वेश्चन यही है। क्योंकि इन इसको इम्प्लीमेंट करने में दिक्कत ये आएगी कि जो आज हमको एजुकेशन प्रोवाइडर हैं, है ना, वो भी तो उसी मेडिक्योर Education System के प्रोडक्ट हैं, है ना। Education provider of today are also the product of the same mediocre education system, जिसको कि हम कह रहे हैं कि ख़राब Education System है। सो आज जिनसे हम एजुकेशन ले रहे हैं, जो एजुकेशन प्रोवाइडर है, वो भी तो उसी कमियों वाली Education System के ही प्रोडक्ट है और वो काफ़ी टाइम से इस Education System को फॉलो कर रहे हैं। सो दोस्तों we need to first put in a place that will equip the knowledge facilitator to understand the nonsense of this novel system, यानी कि जो पहले एजुकेशन प्रोवाइडर है हमको वो इस Education System को समझे, उसमें अपने आप को ढाले और तभी इसको इम्प्लीमेंट करना आसान होगा। अब दोस्तों though the provision to provide the multi disciplinary study option in the higher secondary level may sound ambitious, यानी कि जो मल्टी डिसिप्लिनरी की बात की गई है नए Education Policy में हायर लेवल पर, वो सुनने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, बट अगर इसको हम हाइपोथेटिकली भी सोचें कि इसको इम्प्लीमेंट करते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा। क्योंकि अगर हम रूरल एरियाज़ की बात करें, वहाँ के स्कूलों की बात करें, तो जो टीचर और स्टूडेंट का जो रेशियो है वो नेशनल एवरेज से भी कम है, यानी कि वहाँ पे फिफ्टी एंड हंड्रेड स्टूडेंट्स पे वन या टू टीचर्स होते हैं, तो जो रेशियो है टीचर टू स्टूडेंट रेशियो वो काफ़ी कम हो जाता है गांव में गांव में जाकर। सो दोस्तों यहाँ पे क्या होगा कि हमको इंफ्रास्ट्रक्चर, काफ़ी अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत पड़ेगी और हमको जो फैकल्टी है, यानी कि ज़्यादा अमाउंट में फैकल्टी, मतलब लार्ज नंबर ऑफ फैकल्टी हमको चाहिए होगा, ताकि ये जो रेशियो है टीचर टू स्टूडेंट इसको बढ़ाया जा सके। और जब रेशियो सुधरेगा तभी जाके जो ये नया पॉलिसी है इसको इम्प्लीमेंट करने में दिक्कत नहीं होगा।
और दोस्तों अगर हमको यहाँ पे फंड चाहिए होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधारना होगा, तो यहाँ पे हमको थोड़ा सा इस सेक्टर को, एजुकेशन सेक्टर को प्राइवेटाइजेशन करना होगा, यानी कि यहाँ पे प्राइवेट प्लेयर्स को लेकर आना पड़ेगा, क्योंकि जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं उनके पास रिसोर्सेज काफ़ी ज़्यादा होता है। सो जो अभी के एजुकेशन सिस्टम की जो ज़रूरतें हैं, नीड्स हैं, उसको प्राइवेट प्लेयर पूरा कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ये भी ध्यान रखना होगा कि जो प्राइवेट प्लेयर्स को हम ये ड्यूटी देंगे, है ना, जिनके हाथों में हम एजुकेशन सेक्टर को देंगे, तो उनको एक, उनके लिए एक स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस होना चाहिए, ताकि वो उस गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए फिर सारे काम को करें। नहीं तो इससे दोस्तों क्या होता है कि कई बार जब हम प्राइवेट प्लेयर के हाथों गवर्नमेंट के जो सेक्टर के जो भी सेक्टर्स हैं उनको जब हम देते हैं तो वहाँ पे सुधार होता है, डेवलपमेंट होता है। बट कई बार ये भी देखा गया है कि जो एक स्टैंडर्ड बना होता है, जो गवर्नमेंट का जो स्टैंडर्ड होता है, वो उसको वायलेट करते हैं और फिर सब कुछ अपने हिसाब से चलाने लगते हैं, तो जो क्वालिटी होता है वो बिगड़ जाता है, जो रूल्स और रेगुलेशन होते हैं वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टूट जाता है। सो दोस्तों यहाँ पे जो नया Education Policy है, इन माई ओपिनियन, जो नया Education Policy है उसमें उसको इम्प्लीमेंट करने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाला है। और दोस्तों ये तो मैंने कुछ ही प्रॉब्लम्स को डिस्कस किए हैं, अगर इसको आप नया Education Policy को आप अगर डिटेल एनालिसिस अगर करिए आप खुद से भी, तो आपको कई चैलेंजेस, उन चैलेंजेस जो कि मैंने इस वीडियो में डिस्कस नहीं किया है, आपको भी कई चैलेंजेस दिख जाएंगे। और दोस्तों कभी भी कोई जब पॉलिसी नया आता है तो उसको हम सक्सेसफुल तभी कहेंगे जब हम उसको इम्प्लीमेंट ठीक से कर पाएंगे और इम्प्लीमेंट करने के बाद हमें उसका रिजल्ट जो है वो अच्छा मिले, तभी हम किसी चीज़ को या किसी पॉलिसी को हम कहेंगे कि ये सक्सेसफुल हुआ है। सो, अ, अभी तक जब हमने जब नया Education Policy देखा है तो ये काफ़ी ज़्यादा एम्बिशियस, एम्बिगियस, मतलब काफ़ी इनोवेटिव हमको सुन के और पढ़ के लग रहा है, बट जो इसको इम्प्लीमेंट करने में गवर्नमेंट को काफ़ी चैलेंजेस आने वाले हैं। सो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। और दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताएं, और वीडियो पसंद आया होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, और अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।